ना आपको आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड का कोई फोटो भेजना है, ना आपको आपके हैंड में पकड़ के कोई वीडियो रिकॉर्ड करना है, ना ही टिकट क्रिएट करना है। आप ऑनलाइन अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी बदल सकते हैं wazirx exchange में, वो भी सिंपल से स्टेप फॉलो करके। ईमेल आईडी को बदलने के बहुत सारे आपके कारण हो सकते हैं। हो सकता है कि पहले आपने जो ईमेल आईडी लिंक किया वो पब्लिकली अवेलेबल हो, अभी आपने एक नया ईमेल आईडी बना लिया है जहाँ पे भी आप इन्वेस्ट करते हैं, चाहे म्यूचुअल फंड्स में हो या फिर स्टॉक्स में हो या क्रिप्टो में हो, तो आप उसी ईमेल आईडी को यूज करते हैं। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से step by step and detail में जानेंगे आप किस प्रकार से wazirx exchange पर अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी को बदल सकते हैं। तो सबसे पहला स्टेप है आपको wazirx exchange का मोबाइल एप्लीकेशन आपके मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है एंड जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पासवर्ड है डाल के लॉगिन करेंगे। अगर आपका पहले से wazirx exchange का मोबाइल एप्लीकेशन आपके मोबाइल में इंस्टॉल है तो मेक श्योर करें कि आपका जो एप्लीकेशन है वजीरएक्स का वो लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट हो। अगर लेटेस्ट वर्जन पे अपडेट है तो बहुत अच्छी बात है। आप जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ऊपर आपको एक यूजर एंड सेटिंग का लोगो देखने के लिए मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं एंड आपका जो भी नाम होगा, registered email ID, mobile number वो आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको एक स्टार्टिंग में एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है अकाउंट मैनेजमेंट एंड सिक्योरिटी, यहाँ क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। मैनेज वाले ऑप्शन में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है चेंज ईमेल एड्रेस, यहाँ क्लिक करेंगे। आपसे पूछा जा रहा है एक रीजन यानी कि कारण, आप एक कारण बताइए कि आखिरकार क्यों अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी आप बदलना चाहते हैं। पहला जो कारण है वो लिखा हुआ है I lost access to my registered email ID, यानी कि आपकी जो ईमेल आईडी है wazirx exchange के साथ में लिंक, वो ईमेल आईडी या तो आपकी बंद हो चुकी है या फिर आप उसका पासवर्ड भूल चुके हैं, लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि आपका उस पर कोई कंट्रोल नहीं है, आप उसको लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, सिंपल सी बात है। सो उस कंडीशन में आपको कांटेक्ट करना होगा इनकी टीम से। इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा क्योंकि ये प्रोसेस ही अपने आप में काफी बड़ा है, लेंदी है और बहुत डिफिकल्ट है। उसके बाद में दूसरा ऑप्शन मिलता है I want to update my email ID. हम अपना ईमेल आईडी बदलना चाहते हैं या अपडेट करना चाहते हैं, सो हमारे पास कंट्रोल है। सो सेकंड नंबर का ऑप्शन मिलता है हमको, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में कुछ बेसिक डिटेल हमको बताई जा रही है कि आप अगर अपना ईमेल आईडी बदलते हैं ना, तो आने वाले जो 24 घंटे हैं उनमें आपकी कुछ सर्विसेज हैं वो बंद हो जाएंगी। जैसे कि आप इंडियन रुपीज बैंक में नहीं ले सकते, आप क्रिप्टो विड्रॉल नहीं कर सकते, पी टू पी सेलिंग नहीं कर सकते, यानी कि पर्सन टू पर्सन जो ट्रेडिंग है वो आप नहीं कर सकते। बाय कर सकते हो बट सेल नहीं कर सकते, लेकिन आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, यानी कि बाय सेल कर सकते हैं, ट्रेडिंग में कोई दिक्कत नहीं है, पी टू पी में सेलिंग नहीं कर सकते हैं। उसके बाद में आपको यहाँ पे कंफर्म एंड प्रोसीड का जो ऑप्शन मिलता है इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में wazirx exchange का लॉगिन जो भी पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है। पासवर्ड डालने के बाद में आपको सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में wazirx exchange के साथ में जो भी फिलहाल आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी लिंक है उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। सो आपको कुछ इस प्रकार से आपकी जो भी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगी उस पर wazirx exchange की तरफ से ओटीपी मिलेगा। उसके बाद में जो भी ओटीपी आपको मिलता है वो ओटीपी डालेंगे, वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पेज पे भेजा जाएगा जहां पे लिखा हुआ मिलेगा अपडेट ईमेल एड्रेस। यहाँ पे नीचे लिखा होगा enter your new email address, जहां पे आपको एक ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप जो भी ईमेल आईडी लिंक करना चाहते हैं फिलहाल wazirx exchange के साथ में, वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पे डाल देना है। मैंने अपना नया ईमेल आईडी डाल दिया। उसके बाद में अपडेट ईमेल एड्रेस पे मैं क्लिक करूंगा। उसके बाद में जो भी मैंने ईमेल आईडी फिलहाल डाली है उस पर एक ओटीपी मुझे भेजा जाएगा वेरिफिकेशन के तौर पे कि ये ईमेल एड्रेस मेरा ही है और मैं खुद इसको लिंक कर रहा हूँ। ओटीपी डालने के बाद में आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे, आपने जो भी ईमेल आईडी अपडेट करने के लिए रिक्वेस्ट की होगी वो ईमेल आईडी आपके अकाउंट के साथ में लिंक हो जाएगी। सो कुछ ये आसान से स्टेप फॉलो करके आप wazirx exchange में अपना ईमेल आईडी बदल सकते हैं। अगर आपको ईमेल आईडी को बदलने में कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं।